नवस्कार, नियूस टिस्टी में आप सभी का स्वागत है, मैं हुसन तोशाथ, यो मिडिल इस्ट समय युद्ध की आहट में सुलग रहा है, लेकिन आज का दिन, यानि 7 अक्टूबर इसराइल के लिए काला दिन है, क्योंकि हमास ने ठीक एक साल पहले, आज ही के दिन इसरा पहले लोगों की जान चली गई थी, वहीं दूसरी तरफ आज मालदीव की राजपती मुहमद मुझ्जू भारत दौरे पर आए, और अब आप सोच रहे होंगे कि ये कैसे, क्योंकि अभी कुछ दिनों पहले तक तु राजपती मुझ्जू ही भारत व्रोधी बयान दे रह ये तस्वीर कई माइनों में खास है, ये तस्वीर भारत की विदेश कूटनीती और बढ़ते रसूख का सबसे बड़ा सबूत है, मालदीव की राजपती मुहमद मुझ्जू दूसरी बार भारत दौरे पर आए हैं, दरसल राजपती मुहमद मुझ्जू वहीं हैं जिनों पर भारत आने की जरूरत क्यों पड़ गई, तो इसका जवाब है मजबूरियां, ग्राफिक्स में उन्हें गिनते जाई हैं, पिछले साल मालदीव के कुछ मंत्रियों ने पीम मोधी पर अभद्र टिपनी की थी, इसके बाद मालदीव जाने वाले भारतिये परटकों की सं परतिया ये हुआ कि इससे मालदीव का परटन सेक्टर बुरी तरह चर्मरा गया, मालदीव सरकार की कमाई का मुख्य स्त्रोथ टूरिजम है, भारतियों परटकों ने मालदीव जाना छोड़ा तो उसका विदेशी मुद्राभंडार बेहत कम हो गया, मालदीव का विदेश महमान बन कर आए हैं, तो भारत ने उनका स्वागत भी महमान की तरह ही किया, पियम मोदी ने राश्रपती मुईजु के साथ साथ मालदीव के डेलेगेशन का स्वागत भी किया और कई समझोतों पर मुहर भी लगाई सबसे पहले ने राश्रपती मुईजु और उनके प्रतिंजी मंदल का हार दिख स्वागत करता हैं, भारत और मालदीव के संवन सदियों पुराने हैं, और भारत मालदीव का सबसे करीबी पडोसी और गनिश्ट मित्र देश हैं हमारी नेवर हूर फ्रस्ट पॉलिसी और सागर वीजन ने मालदीव का महतकुन स्थान है इन दोनों ने, हमने रक्षा और सुरक्षा सईयों के विभिन्द पहलूं पर विस्तार से चर्चा की, एकता हारबर प्रोजेक्ट में काम तेजी से चल नहा है, हम मालदीव नेशनल डिफेंस फोर्सिस की ट्रेनिंग और कैपिसिटी बिलिंग में अपना सहयोग जारी रखेंगे, इंडियन ओशन रिजन में स्थीर्ता और सम्रुद्ध के लिए हम मिलकर काम करेंगे, हाइट्रोग्राफी और डिजास्टर रिस्पॉंस में सहयोग बढ़ाया जाएगा, कोल सिकूरिटी कॉंक्लेव में, फांडिंग मेंबर के रूप में, जूर्मे के लिए मालदी का स्वागत है। साथी राश्यपती मोईजु ने भारत के साथ संबंधों पर जोर देते हुए, विजन दस्तावेज पर सहमती भी जताई और व्यापारी कृष्टों पर भी चर्चा की। साथी राश्यपती मोईजु दरसल चीन और तुर्की के ज्यादा करीब माने जाते हैं। राश्यपती बनने के बाद वो पहले इनी दोनों देशों के दोरे पर गए थे। लेकिन कुछी महीनों में उन्हें भी असलियत का पता लग गया कि भारत के बिना मालदीव का गुजारान नहीं है। मालदीव को 1965 में आजादी मिली थी। भारत उन देशों में हैं जिसने मालदीव को बुरे वक्त में सहारा दिया। बैसे भी साथ एहम सेक्टरों में मालदीव पूरी तरह भारत पर निर्भर है। मालदीव की नाशनल डिफेंस फोर्स की ट्रेनिंग का 70 प्रतिशत सामान भारत देता है। दीते 10 साल में 1500 से ज़ादा मालदीव सैनिकों को ट्रेनिंग मिली है। कई बड़े इंफ्रास्रक्चर डेवलप्मेंट जैसे एरपोर्ट्स और कनेक्टिविटी को तैयार करने में भारत ने मदद की है। ग्रेटर माले इसका सबसे बड़ा उधारन है जिसमें भारत ने 50 करोड डॉलर की राशी दी है। मालदीव में इंद्रा गांधी मेमोरियल कैंसर अस्पताल को बनाने में भारत ने 52 करोड रुपे दिये हैं। भारत ने मालदीव में 1996 में टेकनिकल एजुकेशन इंस्टिट्यूट खड़ा करने में मदद की है। भारत की मदद से मालदीव में 33 लाख डॉलर का वोकेशनल ट्रेनिंग प्रोग्राम शुरू हुआ है। मोदी सरकार में दोनों देशों के बीच व्यापार चार गुनाव बढ़ गया है। 2022 में दोनों मुल्कों के बीच व्यापार 50 करोड डॉलर था जबकि 2017 में ये 17 करोड डॉलर का था। मालदीव हर साल उस्ततन धाई लाख भारतिय जाते थे। लेकिन पिये मोदी पर मालदीव के मंत्रियों की टिपणी के बाद इस साल 24 सितंबर तक 88,000 के करीब ही भारतिय मालदीव गए है। मालदीव के मामले में भारत ने हमेशा ही बड़े भाई की भूमिका निभाई है। लेकिन राश्रपती मोहिट जू भूमिका बदलना चाहते थे। आलग ये अब लगता है कि उन्हें भी समझा गया है कि चीन के लिए वो सिर्फ इस्तिमाल की चीज भी है। और साथ अक्टूबर ये वही तारीख है जब इसले साल हमास के हमले से पूरा इसराइल दहल गया था। आज उस हमले के एक साल पूरे हो गया है और इस एक हमले ने बीते एक साल में पूरे मिडिल इस्ट का जो भूगोल है वो बदल दिया है। इंतकाम के आग में जल रहा है इसराइल हर एक दिन के साथ आतंक्यों के लिए एक और खुंखार होता जा रहा है। इसराइल ने हमास के कबजे वाले गाजा पट्टी को तबाह कर दिया। इसराइल पर हमास के हमले के बाद से आज तक में क्या कुछ हुआ है उस पर एक रिपोर्ट देखिया। साथ अक्टूबर दोहजार त्येट्स ये तारीक जाल पर एक रिपोर्ट देखिया।